सबी को जेजवार, उडाल पेंता हो आशे, जिमेदारी के आणा सेवार से, आप सबी को पातिल से सेवाजवार आज़ाए आजस्तान से कॉंडागाउं बस्तर शत्तिस गड़ एक लेड़ हजात किलोपिटर दूसे आप मैं मुझे दिल से लिए और मुझे आने का सुभाव ज़िए और आप सब का दुस्तने हाँ आप सब के अंदर एक अपना तरे की बादा ने हमारा दिल चित लिए आज आज गोर्णा समास अनक समीथी के जारा ठाकूर जोहार नी कारेकरम ने हमारे आदिवसी समधाय के पुर्पोर आजा इस मसली जोहार को पुरे देश के अंदर मना अपना ये बाद अलग है कि अलग अलग इलाके के अंदर अलग अलग प्रकारि अलग अलग नाप से समुधी के जाता है लेकिन ये जो फस्ति जोहार इसके बारे में जैसे मैंने समधा मुझे पुर्पोर आगे के अंदर हम बेल समों से आते हैं आजिवासित समाच काडिये ने हैं और ये आजिवासित समाच काडिये ने होने की वज़े से आजिवासित जिन्दा है और यही आजिवासित आज आज के बीच में खिच किलाई हमें साथियों माच्छूिक राजवार हमारे समास को आज़ी वसिस समुचर है कि समास के वा समाऑथ संक्रण के बढानी उद्धे मैं आकि इस असानी सांचा working हो वहाए Chelsea उन्टाभी। साथियों से प्राजियों से सब्सक्राइब करना चाहिए। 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 मैं पुर आप स्वाह सब्सक्राइब करना चाहिए। प्राजियों से सब्सक्राइब करना चाहिए। साथ्यों हमारा देश कुछी इसमें जर्चिकाना चाता है। इस देश के प्रता मत्रिया हो या हमारे देश के राच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् जिस देश को मान कहा जाता है उस देश में अफिकी देवों बारा आ जाता है मतलब विवाद भारी के खारा होता है, यह कह जाए जाता है, उस देश से हम आय hai, यह संपोदन दिया जाता है, कि बारण देश में बीजिता होने के बावजूर, अनेक धर्मा, अनेक सास्वती, आनेक जातिया होने के बावजूर अनि- uh. है तो विद्य समें संफोरी दिया जाता है कि साथ्यों अजिती देवों हम सरकारी हरों हैं हम सब्सक्राइब बड़े जिल्च में हमारे जिल्च में जो आला मेहमा उसको बगवान के बराबर माना जाता है लेकिन यह सब आजिवासी इलाके के अंदर ही बत्रमान अस्तापीत है आजिवासी समुझाय में भी अस्तापीत है क्योंकि आजिवासी समुझाय के अंदर किसी भी गाह में किसी भी गाह में कोई भी अग्यात रेक्सिय अंजान बिटी चला जाएगा तो उसको मां समा बिठाया जाएगा, पानी पिला जाएगा, चार्च पिला जाएगा, भर पेचान नहीं हो, इसके बाउट पूछा जाएगा, कहां से बराबर पेमा पेचान में नहीं हो, यही बाउट सहर में जाएगा, जर्वाजे पे रोख लिए जाएगा, को आहा हो, किस इसके बाद उसको प्रवेश दिया जाएगा तो अधिती देवों बहुत सब्सक्राइए कि सस्क्रत से निकला हुआ और आजिती देश पासब्सक्राइए जो विदेश में और हमारे सत्यव हैं लेकिए आप यही देस में अरफ एकूलाए हैement और मैं और क्यो आया है किzh सभा है आप लिए जिस समाज का साथी पिकेट लगा के मुझे सांसत बनाया गया है उस समाज का कर्ज उतारना है यह सोचके मैं राज दिन मेहनत करता हूं ताहां करता हूं इसलिए आपने मुझे यहां पर साथियों को हमाज समाज के अगर बात करें इतिहासी प्रस्ट भूमी की आजादी से पहले आंग्रेशों से लए राजा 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 सामतों से लड़े मुगरों से लड़े अगर आज़ा से लड़े एकरम दें पहले तो अगर कोशी फिर हूँ है तो आज़ी वसी प्रदॉजा से लाजाप है बारald तेह से लाजा कराने में अगर सबसे कराने किसी का खूल भाहा है तो आज़ी वसी समुदाय का है हमारे पूर्वजन का है लेकिन दुक की बात ये है कि हमारा किहाद कई किताबों में कई पाटिक्रों में एक फूर्ट जाट छोटी दो लाइट की मात पाटा सुजा आजादी के बात का अगर देखें इस देश में अगर प्रती दीन कर अत्याचार होता है इस देश में विस्तापन होता है तो सबसे जाजा अगर प्रता हो रहा है तो आजिवास के समुझाएका हो रहा है आज ही तारी बाईवच्टिस गर में हो बाईवचारखन में हो बाईवचारखन में हो लेकिन विकार के नाम से अगर प्रतापन हो रहा है तो सबसे ज़ादा हाई वागता है ये जो काजिश पकड़ारा चाहिए हमारे आजल कमेंटी ने बताया कि इन इन मुद्धों पर बात करना है साथियों हो हमारे जो सब्सक्रती है परंपरा है ये हमारे आइडेंटिटी है अगर आइडेंटिटी नहीं रहेगी तो हमारी पेचाम खत्म हो जाएगी और पेचाम खत्म हो जाएगी तो प्रमान पत्र मिलना भी मुश्किल हो जाएगा और प्रमान पत्र मिलना मुश्किल हो गया तो हम अजिकारी नेता बना भी मुश्किल हो जाएगा इसलिए हमारी जो सब्सक्रती है कई लोग पड़े लिखे बनने के बाद अजिकार इन्यता बनने के बाद ये केते हैं कि ये तो पुराने जमाने का काम है हमारी सब्सक्रती के बारे में हमारी पुजापतिती के बारे में कुछ लोग कर देते हैं कि जमाना बजल गया है हमको बजलना पड़ेगा कब तक ऐसे में ऐसे रहो ये कहा जाता है लेकिन वो उसको उसकाबिल कहलाने के लिए और उसकाबिल बजाने में सब्सक्रती का बहुत बड़ा योगदान है जो विक्ती उपर जाके ये बोलता है उसको उसकाबिल बजाने में इस सब्सक्रती का बहुत बड़ा योगदान है और हमारे आजिवर्सी समूदाई की सब्सक्रती हमारी परवड़ा, रिकी निवाए हमारे विकास में कहीं पर भी बादक नहीं है वो हमेंसा सहायक के रुप में काम करती है हमारी सवस्रती हमारे विकास में सहायक है नगी बादक है बादक नहीं है सहायक है साथियों इस देश दुनिया जो माव बना गर्तमान के अंदर और 36 गड़ इतना सुंदर इलागा है बोहरी प्रशी से स्वर्ग है या के लोगों का जो व्यवार है हमारे समुदाय के अंदर जो प्रेव बावना है वो अन्य इलागों से सबसे बड़िया हमाया के लोगों का दिल है मन साथ है एक सुंदर 36 गड़ को पुरे देश में अलग नजरिये से देखा जा रहा है मुझे दुखे इस बाद का एक सुंदर 36 गड़ जो भोगोलिक दरशी से साथसे सिक दरशी से यहां के लोगों का व्योहार यहां के लोगों का प्रेम भाव पुरे देश से बेष्ट है लेकिन 36 गड़ को पुरे देश में बत्तमान में एक अदर नजरिये से देखा जाता है दिल्ली देसी राग्दाई में कोई निज चथिती है यहां अपरियो जाती है महत्यपरदेश में कहीं पर भी 36 गर्स के भाहिए में सबसे बेर कोई बात आती है तो कोई भी निज चथिती है तो एक ही बात बोली जाती है उस निज-में क्या बोला जाता है कि नक्सलाइट इलाका आज में 36 गड़ाया तो जो आजिवसी समुदाय के वीरोधी जो विचारदारा के लोग है वो राजस्तान में भी कह रहे हैं कि राज़कुमार रोज नक्सलाइट इलाके में गया है राजस्तान या किसी भी देश के कोने में ये किसी भी न्यूस्पेपर में आज़कर ये नहीं चपा कि 36 गड़ भोगोलिक द्रश्टी से सबसे सुन्दर है वहाँ पर आजिवसी समुदाय रहता है और आजिवसी समुदाय की एक विशेश फेचान है एक सांदार कल्चर है ये कहीं नहीं बताया जाता बस यहीं बताया जाता है कि सक्ची जड़ भाप है एक कलंग लगा दिया है मैं पिछली बार आया तक ज़र विजाय था मैंने सुना एक 11.12 साथ की बच्ची को नक्सलाय केके मारा गया इस बेंदू में भी लिखा है कि आजिवासी समुटाय को कुछ लोग प्रसासन के स्क्रयोद से इनको पद्लाम करके नक्सलाय का दबा लगा के उनको मार दिया जाता है पिछले इन आठ मैनों के इंदर 37 गड़ में 150 के आस पास लोगों को मारा गया है नक्सलाय के नाव से मैं यह किया रहा हूँ कि सारे के सारे निर्दोस थे हैं कुछ वो गलत लेकिन इसमें कई ऐसे लोग है जो विचारे निर्दोस है हो रहा है नहीं हो रहा है यह किसलिए हो रहा है यहाँ पर इस इलाके के अंदर कई पता है और कई इलाकों के अंदर आजी वासी समुदाय के आजाब भी नहीं बने हैं वाटर आईडी भी नहीं बनें लेकिन दूसरी ओर 36 सब्सक्राइब कौन सा मिनरल है कहां से कोड़ा निकल रहा है कहां से आहर निकल रहा है कहां से सोना निकल रहा है ये सारा खंगालिया सरकारों ने लेकिन आजी वाश्यू की इस्तिती के बारे में ज़्यादा खंगाला नहीं है एक एक पहाट, 36 सरका एक एक इलाके की एक एक मिंद्रस के बारे में सरकार के पास रुपोर्टे कि इस इलाके में यह आगरा निकलेगा, इस इलाके में सोना निकलेगा, यहाँ पर कोईडा निकलेगा, यहाँ पर बॉकसाइट निकलेगा, यह स लेकिन इसमें जो लिखा हुआ है कि आजी वासी समूगाए का विस्तापर साथ योग मैंने देखा पिछले इलागे के पिछले समय में इस देश के अंदर ट्राइगर प्रोजेक्ट पराएं उनी सो पहुतार के अंदर एक कलाई सरकार के इंदर सरकार और पूरे देश में अभी तक सपन से 57डर ट्राइगर प्रोजेक्ट किये surgeons बनाएं और इसमें से 70 से 80 % ट्राइगर प्रोजेक्ट अनली पटोह आजी वासी इलागे के अंदर बना या अवा न्हें आप तक ट्राइगर प्रोजेक्ट के नाम से पूरे देश के अंदर पिछले जो समय निकला उसके अंदर गहां निकल के देखे तो पाच लाख चपन अज़ान आदिवासियों को विस्तापित किया गया ट्राइगर प्रोजेक्ट के नाम से आपके यहां पर भी साइद विजापूर में ट्राइगर प्रस्तावी थे इससे चोकर करने वाली पाच 1910 से लगा के 2021 तक 5,5,5 लाख आदिवासियों विस्तापित हुए लेकिन 2021 से 2024 तक मात्रफ चार साथ के अंदर 3,5 लाख लोग विस्तापित हुए तिन लाख लोग इस्तापित किये थे ट्राइगर प्रोजेक्टे के नाम से यहां पर माईनी होता जबा के हम देश के विकास में बाज़क नहीं हैं लेकिन जो विकास अधिवास्यों का नाज़ करके किया जाता है विकास हमारी नज़र में गलाख हुए हमने देखा पिछले एकागे के अंदर फॉरेश के अंदर जो अधिवासी रहा है वर्सों से आजाजी से पहर से उसके लिए एंडिये की सरकार 2006 में फॉरेश रही एक तलाई लेकिन 36 सरकाई में ने आकड़ा निकाला पिछले पास साल के अंदर सो से दो सो हेक्टर जमीन भी फॉरेश रही एक तके तहर आवंटर नहीं किया गया लेकिन पूरे देश में वाविबादी 18,982 हेक्टर जमीन प्राइवेट कमपनियों को दी कितने 18,982 हेक्टर जमीन प्राइवेट कमपनियों को फॉरेश की जमीन दी गई लेकिन एक विचारा गरीबाद में जो आजादी से पहले बनी बाद में रह रहा है वो आज ही पटो के लिए तरस रहा है आपके 36 गार के अंदर भी पिछले पास साल के अंदर 2280 हेक्टर जमीन फॉरेश की प्राइवेट कमपनियों को दिया गया लेकिन 36 गड़ का अधिवासी समुदाय को 200-300 हेक्टर भी आज तक कितना चाहिए उस आदमी को रहने के लिए एक या दो बिगा चाहिए लेकिन वो भी आज तक नहीं मिल पाया साथ ये लगाई लंबी है ये लगाई राविती करने की भी नहीं है ये लगाई जो हमारे पुर्खे लड़के गए हम बिस्वा मुंड़ा जी को याद करते हैं सिखते हैं तलका माची को याद करते हैं और फैर जंगल जमीन के लाषया हमें वे पुर्खे जंगल जूता जमीन ऊजारा लगा लेते हैं लेकिन जल जंगल जमीन को उजाह कोण रायिक से बाइन हमें का ते हम भी तो ईनकि यस अन्पनीय आई क deity करते हो क्योंकि आपकी जबीन हर्पी जाती है आपको विस्ताविन होड़ा वड़ा है कि देश के अंदर जो आजिवासी समुझा है इसमें से 70 प्रसेंट आजिवासी अपने जीवनकाल में एक बार विस्तापीत होता है अपने जीवनकाल में 100-100 साथ के अंदर आजिवासी समुझा है एक बार विस्तापीत होता है एक सवे रिपोर्ट आजिवासी साचियों हम भी रोग करते हैं लेकिन हमें यह भी जान रखना है कि 36 गजाके के अंदर तो माइनिंग कंपनिया है बड़ी बड़ी कंपनिया है उस कंपनियों से चुनाव के दोरान इलोक्टोनिक बोर्ड के उन पर पार्टिया चंदा ले रही है उस पे भी जाना पड़ेगा हमारा विचार बोला पला दिवसित समुदा है क्या समझेगा इलोक्टोनिक बोर्ड चुनाव के दोरान इलोक्टोनिक बोर्ड लिगली चंदा लिया जता है 36 गड़ के इलागे में माइनिंग करने वाली अधिकतर कामपजियों ने चुनाव के दो आट इलोक्रोनिक बोर्ट मलब चंदा दिया करोरो रूपियों में 700-800 करोर के आफ़ा चंदा दिया गया अभी हमारा बोहावाला समाज के से समझे साथ यो नारादों के अंदर फल से ना का मैं आया मुझे जानकारी मेलिंग मैंने निउस्पेपर में पड़ा था हम सेना का सम्मान करते हैं जितना आजिवसे समुझा इस देर की आजारी में लड़ा है जो सही गुए है जो आज तक जो सही गुए है उनसे कई गुणा है हम सम्मान करते हैं लेकिन आजिवसे समुझा के अंदर सेना के प्रती गलत बाहुना लाने का काम बत्तमान में किया जाए है वो बाहना केसे आईगी क्योंकि आजिवसे की जमिन छड़के अगर सेना के केम लगाएंगे हम सेना को यहाँ पर जो केम रेंज लगा जा रहा है तो आजिवसे और सेना के बीच में टकरावाली इस्तती पेदाओ पेसाइक्ट में प्रावदा है सिडूल फाई में प्रावदा है कि पास्वीयों सुचिया अंदर कर आजिवसे की जमिन ना सका ले सकती है ना ही कोई गेर आजिवसे वेक्टी ले सकता है यह किस में प्रावदाने है सिडूल फाई में प्रावदाने सपावी किसी भी पडियो उत्रा को लगाने के लिए आजिवसे की जमिन नहीं ले सकती है जब तक आजवस हो अब नहीं देती है अब ये अदिकार कैसे मिला पांच मेनूश सुजी के इंदर किसे मिला हम को किसे ने दान में दिया क्या यह हुआए उठोने उर्खों ना आ अपनी जान रौई इसके बाद अगरे जोने और समिजान निर्वातों में विच्ब कि यह सबुरा हड़ा वफसालों से जह जंगल की जमीन की लड़ाई लड़ता आ रहा है इसलिए उनको इसे प्रावदान देना पड़ेगा ताकि आने वाले समय में जब जंगल जमीन नहीं हो जाए इसलिए बाइस में सुझी का प्रावदान किया हुए लेकिन आज यह नहीं हो रहा है फेसा एक्टे की पाला नहीं हो जिए बिना अस्वामती के हर जगव पे में हादे हो गया का इसमें जब इजाय के लिए बाइगा बाता दिया गया सापन्सो ग्राम पंचात के लोगों को पता है नहीं है फर्जी ग्राम सुवाव रा दिया गया इस तरह की जो गतिविज्या हो रही है इस मंच पे विराजमा समाजी संगटन और सभी फार्टियों के बदादी का जिसे मेरा हमुरोद है कि हम जिस समाज का साटीपिकर लगा कि इस लेवर कर आए है उसका कर्द ज़र्दा करने का आपको काम करना है आने वाले समय हम चाहते हैं हमारा देश का विकास हो हम भी चाहते हैं हमारा देश जिस्वों में सबसे बड़े ताकतवर सकती बढ़े लेकिन आजिवाइस्यों को खतम करके इसको ताकत वर सकती नहीं बना सकते हैं साचियों लंबे समय से हमारे इस इलागे के अंदर देखा लिया है फ़र्जी प्रमान पत्र वारा कुछ लोगे आजिवाइस उसे नब्रा करते हैं लेकिन रिजर्वेशर का लाव लेने के लिए फ़र्जी प्रमान पत्र पूरे देश में बनाए जाए आपके बस्तर में भी बनाए जाते हों सतिसंगें बी बनाए यहिए पुरे राच बना जाए इस साथी ने प्रमान पत्र क्यों मिला हमें हमारे आप कपाब पैजय निए कहीं लिखा अपह दियूया है अग्या एक टीiseen ने से पता चलेगा दूस्रा सश्क्रति से पता चलेगा कुल्चर से पता चलेगा पुझा पद्धती से पता चलेगा लेकिन दीरे दीरे देश के अंदर हम देख रहे हैं कि हमारी सबस्रेश्थी पर कलम चड़ाने का काम होगा है हमारी पुझा पद्धती पर कलम चड़ाने का काम होगा है और दीरे दीरे हम पढ़े लिखे कई लोग सबस्क्रश्थी को बु कि आपटिक मंच नहीं है ना यह थामिक मंच है लेकिन ग्यापन दिया उसमें मुझे रिक्ति दिया गया कि आदिवस्थी धर्मकोर्ड लागू करने को इस ग्यापन में दिया गया है कि आदिवस्थी धर्मकोर्ड जारी किया जाए जब इस बाद पे आते हैं काफी पूचा रहा है क्यों समझे आ रही है पता नहीं माईग में साथ नहीं दे रहे हैं साथियों मैं आज गुमा इस बस्तर इलागे के अंदर कॉंडा गा में मैंने सभी धर्म को नजदिक से देखा है सभी धर्म की धर्मिक परंपरा को भी देखा है जेन धर्म की परंपरा को देखा हिंदू धर्म की परंपरा को देखा है इसाय धर्म की परंपरा को देखा है बहुत धर्म की परंपरा को देखा है लेकिन आजिवासी सबुदाई की धर्म परंपरा, बत्ती परंपरा, हमारी पुजा पत्यती, किसी भी धर्म से मेल नहीं खाती इसलिए अपने आजिवासी को लेके, पुरा देश का आजिवासी, आजिवासी का अलग से धर्मकोड की मांग कर रहे है क्या इस बात में आप सबी सामत हो, पका, कौन सामत नहीं है, सामत कोन नहीं, सब सामत है हम यह कहते हैं कि हमारा बात, हमारे खुज के बात की बात करते हैं, तो दूसरों को दिक्कत थोड़ी होनी चाहिए, होनी चाहिए क्या हम किसी भी दरह के विरोधि नहीं है, हाँ किसी भी दरह के विरोधि नहीं है, लेकिन अजिवासित की अपनी पश जिद्सें की सबाहिए है, ना इसाई है, ना सिख है, ना बोल है, आजिवासी है, हमें आजिवासी की सस्कृति, हमारी आइडेंटिटी को बरकरा होती है, आप सभी के साथ सयोग से, हमारी लड़ाई दर्म की भी नहीं है, एक बात ये भी समझना है, हमारी लड़ाई, हमारी सस्कृति बचानी की है, हमा अब और रही है नहीं के अद्या जमीन की है हमारे अद्याय आइडेटी बचाने की है लेकिन दर्व की पाद इसलिए बाबा चेड़ जाती है किस देश से इंदर हमने देखा कि आजिवासी समूदा है कई इलागे में हिसाई भी बना हुआ कई इलागों में आजिवासी समूदा है कुछ इलागे में आजिवासी समूदा है कुछ इलागों में आजिवासी समूदा है सिख भी बना हुआ है इस देश के प्रते औरे में हर इलाखे में आजिवसी समुदाय है लेकिन अलग अलग दर्मों में बटा हुआ इसी वज़ें से 36 गवर बसता है किसी जार्ण में आजिवसी समुदाय पे हत्यचार होता है लेस आजिवसी एक नहीं बटा रहा है हम देखते हैं मरिकों केंदर बाहर का इस्सा है मे 나रे समुदाय और को की समुदाय दोसे मुर्ण आजिवसी है लेकिन दोरो लोग दर्म अलग लगए और दर्म की लड़े बटाए वो ऐसे मरे हैं कि अपने इस साथ दर्माने का अधिकार देता है और इस देश का पेजा उजारे विम्राव में परसंग जानते सविधान निर्माता कि अप्टूंबर 1916 में चार लार लोगों के साथ बहुत दर्मा अपना है कौनसा दर्मा अपना है बहुत दर्मा क्योंकि सर्जान राइट जेता है कि हार एक्ति को अपने हिसाब से मानना है लेकिन यह सचा है का अधिमा से समुदा की अपनी दर्मा बज़ती आएट दर्मा से अलग है उस सभी दर्मा से पहर है जिन दर्मा का निर्मा नहीं हुआ उस समय से अधिमा से समुदा अपनी पुजा बज़ती करता है लेकिन ये रिखा दिया है कि राज बिति लाव लेने के लिए कुछ लोग अब भी राज बिति लाव लेने के लिए कुछ लोग हमारे दुरा से समुझा को दर्मों में बाटके राज करना चाहते साथियों में कई बार बोलता हूँ कि आज भी एक तो सबीन से विकलाम होता है अपने हाथ या अपने पेर से अगर हाथ या पेर से विकलाने अपन को दिखता है कि इसका हाथ टूटा हुआ है इसका पेर टूटा हुआ है लेकिन इस देव से कुछ पुछ पुचाता रहा इसी है जो इंसाम को दिमाज से विकलान बनाने का काम करती है मेरी बात को समझे होंगे या किस देश में कुछ इचाता रहे जी है जो हमारे समझाए कि कुछ रोगों को दिमाज की रूप से मांसिक रूप से विकलान बनाने का काम करती है हम आखों से आदा आएं, उसों केशते हैं आगे खटा है, वो अपनी बाहर वहाँ लेगा लेकिन जो दिमाग से अंदा है, उसों कहींगे आगे खटा है तो वो पन से लड़ने के लिए आएगा और यही हो राया है आप जो अजिकारों की बाहर करोगे आप जो ससक्रदी की बाद करेंगे आप आप अच्छे ज़र्वों की बाद करेंगे सबसे पहले आपा ही भाई जो मासी दूप से इकला हो वो आपके सामने आके ख़ड़ा रहेगा आपसे लड़े यही सती इपने देश के अंदर बड़ी हो साथियों, रिजर्वेशन की बाद है, हमें इक निकत नहीं, लेकिन हम ये चाहते हैं कि आधिवाश्यों का बला चाहते हो, तो दूसरे कфाव लगें लगें, लेकिन सर्फी के कथा भी लगाया करो कभी, क्या क्या भिकार में बताती हैं, सभी परकार के अधिवाश्यों की बाद हैं, लेकिन मेरा इक निकन है, कि हमें दूसरी कथा लगें मतबंबंबंबंव की लगने किया तुछ अरिरो हम पुरी है हम करें सि 20 कितने परकार कीि नहीं देँ प्रता की और dent करने के लिए सिख्षा कि तीसरे दाद की सिख्षा जो किसी प्राखत करने के पढ़야 जाती रही ज़रुर्द Starting किory कृणा नो वार्त जिए कार्णा च्या सच ती व्यार्ट है जो में दसाया जाता है स्बसक्रा किर जैर हो जाना आणolare के बाट पॉस सिगन फाइए में किस कर्णा काड़ा वे किज remote कि लुए पढ़ा जाया पएशाय को नियुक्रेट में आज वाक्स समाथ के पहीं पेटियों पेटियों पेश्ट से शुक्राइब पढ़ाएख लगाएंगे अस्तंटेक्स उसको किसी पाटकर में क्यों नहीं पढ़ाएख लेकिन तिन सो सा दैसो सा पहले हमारी बहीं पेटियों पेस्थन टेक्स लगा उसके बारे में क्यों भी पढ़ा रहा है। अजाजी से कुछ समय पहले तिलका माजी विर्सा मुंड़ा के बादे तो भी पढ़ा रहा है। मैंने देखा एंसी आटी के अंदर पिछले 10 सालों के अंदर आजी वासी समुदाय के इतिहास के समद्धित, आजी वासी समुदाय के अजिकार के समद्धित, अगर कई छोटा मोटा भी था, उसको भी हटाने का काम किया है। एंसी आटी की बारी की किताब बिर्सामुंडा का इतियास लिगाता, बिर्सामुंडा के उभ्देश लिखे थे बिर्सामुंडा ने कहा था, क्याजिवस्थिस समुदाय की पुझा बद्धित अनेक धरों अन्य धरों से आलग है, वो किसी भी दरा में मेंल नहीं खाती विर्शाम मुंडा जी ने वो देश दिया था एक लेखा ने लिखा रहा था वो कहीं जाओं से NCRT में परा जाता था लेकिन दोहजार चोईस में उसको हटा दिया गया और कहा कि आज विर्शाम मुंडा जी हिंदु धर्म को अपना UK के चले गए पर वो सच्चा यह नहीं था लेकिन यह बात चलू है कि आजिवासी समुदाय सभी धर्मा से पहे हैं आजिवासी समुदाय के अपने खूद की तरह भी प्रश्ता है यह सच्चा ही हिंदु विवादियम 1905 पर हिंदु तो आजिवासी समुदाय पर लागू नहीं होता है क्यों कि आजिवासी समुदाय हिंदु नहीं है यह मेरी के रहा है यह हिंदु विवादियम के रहा है सुप्रिल कोड के कई जज्ज्मेंट के रहे हैं हाई कोड के कई जज्ज्मेंट के रहे हैं इतिहास के रहा है सभिदाय के रहा है कि आजिवासी समुदाय आजिवासी है वो सभी दर्वा पूर्मी समूदा है ये सच्चाई है साथिव आजशन की बात को बेने थोड़ा अलग बेने थोड़ा लेकर परोष बताया आजशन की बात करते हैं यहाँ पर लिखाएं कि आजशन सो प्रतिस्द लागू किया जाए कितना प्रतिस्द? सबीदान में प्रतिस्द लागू किया जा क्या यह सच्चाई है? क्या यह सभीदान में प्रावदान है? सो प्रतिस्द रिजर्वेशन लागू हाँ आज़िए यह बात आप सब कर रहे हो मां कर रहे हो नहीं कर रहे हो कर रहे हो क्या सबिधान में इसका प्रावदान है, सबीधान में प्रावदान है, शडूल है शडूल फाईन शेडूल सिक्स में, जबेन का हो सासन प्रशाशन में 100% रिजर रिशा आधी वाशन को मिलना चाहिए, ये सबीधान के इंदर है, और इंप्लिमेंट, भी हुआ है कुछ को अंदर आंद्र परदेश आपका दूर नहीं है आंद्र परदेश राज्जब में 100% रिजल रशाख 7 साथ तक मिला सिडियो एरिये की कोई भी बटी 101 से 109 की बटी में 100% अगर गोच एक सो पचास जिने आई है थार्द रेट टीचर की तो एक सो पचास जिन पचास आदियों से उसे बढ़ी जाएगी ये प्रादा है और आंद्र परदेश में 7 साथ तक लगू रहा आंद्र परदेश को लोगों को मिला अगर सबिदान में परदा नहीं होता तो अंद्र परदेश में 7 साथ तक नहीं मिलता अब खतम कैसे हुआ कुछ लोग वीरोधी लोग हाई कोट गए सुपरिम कोट गए और वहाँ मेनेज होके वह मामला आज भी सुपरिम कोट में इटका हुआ है यह परदान है लेकिन सबिदान के मंदिर की और सबसे बड़ा ग्रंट है सबिदान उस ग्रंट को कभी नहीं बाटा जाता है बाकी ग्रंट की किताबे बहुत बाटी जाता है तो हमें सविधां के ग्रंत है उस ग्रंत को समझना है उस ग्रंत को लाटना है उसको ग्राण करना है और उसमें हमारे क्या अधिकार है उस अधिकार को समझना है यह हम सब की जिम्मेदारी है हमने तो जिन्दगी निकाल ले, आप सब भी निकाल लेंगे आप भी संगस कर रहे हो, हम भी संगस कर रहे हैं, नेता बन के कर रहे हैं, पता ने कब क्या हो जाए लेकिन हम आने वाली पिड़ी को क्या देके जा रहे हैं आप में आया, आपने पुजा पत्ति करवाई, हमारे पुर्वजोगा, आपने फूर माला पेनवाई मेरे से, क्यों पेनवाई, क्योंकि ये लोग हमारे लिए लगबार के गए, हमारे लिए जमिल निकाल के गए, हमारे धिकार दिला के गए, इसलिए हम घड़वती दिया, प वर हम जो कर रहे हैं आग हम आवसकता वाली बोतिक सुख सुविदा वाली जिन्दगी जी के अजिकार खतम करने वाले लोगों के साथ खड़े रहे हैं तो आने वाले 43-45 साल बाद हमारी पीड़ी जब जंगर जमिन से बाहर हो जाएगी उनसे चीन लिया जाएगा पेचान खतम हो जाएगी उनकी धामिक व्यवस्ता खतम हो जाएगी तब 50 साल बाद हमारी पीड़ी है हम हमारा अगड़वत्ती दिया नहीं करेगी को करें कि कि अपनी बुजा बढ़ करें कि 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 हम तो हमारे धिकार जो है वो खतंगरर कimana हम तो हमारी ससक्रति भे और सठी का कि यरत है उसके वह रहें हमारे लोग टीचर बन गए कामसे बने लोग करके पुरे देश के विश्वी जाले है यहां पर आदिवाश्यों का प्रतिनी दित्व अगर 100 प्रोफेसर है तो आवर 2-3 प्रतिनी दित्वा है और इसमें भी देखा जाए तो हमारे इलाके का प्रतिनी दित्वा आज भी नहीं है इसलिए साथियों मेरा जाने का उदेश से यह है कि हमारे इंदर जालुकता है हम हमारे दिकार को पेचाएं और दूस्ता को हम हम को पेचाएं और दूस्ता करें इसलिए कर दिया है रिजर्व सीट का ताकि उस समाज का एमेले एंपी जाके समाज का प्रतिनी दित्वा करें लेकिन आप देश के अंदर जिस समाज का साथिपिकेट लेके जल प्रतिनी दी जाते हैं उस समाज के प्रति उतरता इत्वा कम रहते हैं उस समाज के प्रति जबादे कम रहते हैं वो जबादे किस के रहते हैं हाई कमा रलेकिन लेकिन प्रतिनित्ट को मुझे लिकनने प्रतिकों प्रतिनिती सब्सक्राइक व्यों मिक्राइब। जाए पर चांगा यह सहस्क्रति यह आपकी तागत अब सोगत जाएब हरा टहरी बाषक को Til रॉपतम तो यह हेँ प मुंधा ना कि हलवी बाषा गुंधी बाष till 5は तो राज भूलिष तो पर अट्वी वीर्वित 164 तुर्ण स्केम्धर्स परकार आप आदिकारों को लेके और कि बोली बासा थे विख् daha सब्सक्रा नो coefficient की बात उठाएंगे और जा मेंड़ी देखा त्रोपाप हो रहा है इसलिए सरकार से माँ करनी है मेरी और से भी मज़द करूँगा कि जो भी टीचर लगा जाए या तो अलग से पंड क्रिये जाए कि ये किया जाए जो हलवी और गुल्डी बासा को जाता हो उस बासा से समझी टीचर लगना चाहिए हमारे अजिवासीला या जो भी आपके जो एक्जाम होते हैं उस एक्जाम में ये किया जाए कि 5 प्रसेंट या 10 प्रसेंट हलवी बासा गुंडी बासा के नमबर होने चाहिए जिसको गुंडी और हलवी आती है उसी को 10 प्रसेंट नमबर दिया जाए ये प्रापदान होना चाहिए तो ही हमारी वासा बचेगी और वासा बचेगी तो हमारी आइडेंटिटी बचेगी इनी सब्दों के साथ आप सब को दिल से धन्यवाद आवाद आप सभी से अंतर में यहीं नुरोध है कि आप हमारे बच्चों को पढ़ाना है हमारे बच्चों को हमारे हकतिकार को जानने के लिए केला ह हमें वास्तविक्ता की ओर ले जाना है हमें कालवनिक्ता की ओर नहीं जाना है हमें 307 पुराना हमारा समाज का जो इतिहास है उसको समझना है 6,000 साल पुराने इतिहाज को नहीं समझेंगे चल जाएगा लेकिन 400-500 साल पेले हमारे समुझाय के साथ जो अन्याय हुआ है उसको समझने की जरूत है इनी सब्तों के साथ मंचासिन अथितिन सारे हमारी नारी सत्ती सारी मैलाए, पुरुषो और सारे हमारे अधिवासित समुझाय के युवासातियों को धन्यवाद और एक बात अंतमें और कहने जाओंगा कि हमें आरे अंदर अधिवासित होनी चाहिए हम गौंड है, हाँ आप उराव है आप अन्य समुझाय हो लेकिन आधिवासित के नाम से सभी को एक होने की जरूरत है अगर देश लेवल पे हमें हमारे समुझाय को आप मन निर्वर बनाना है तो इनी सब्दों के साथ आप सोरों को धन्यवाद मैं बले राजिस्तान से सांसद सांसद हूँ लेकिन 36 गर्ड की बस्तर की कोई भी बात आएगी हम लोग राजिस्तान के अंदर अंदोलन करेंगे और देश की संसद के अंदर भी आपकी बात को उठाएंगे इनी सब्दों के साथ आप सोब धन्यवाद आबार, जे जोहार, जे भारत, जे सभीधान जे जोहार का ना रहें, जे जोहार का ना रहें, भारत, जे सभीधान बुराब धन्यवाद जेवाद जेवाद जेवाद